चला शुरू करते हैं अब कुछ earn करते हैं तो उसको क्या बोलते हैं हम लोग return return में हमने सबसे पहले क्या दिखा था holding period return यहाँ पर आप यह समझ लोग कि यह हम लोग किस से deal कर रहे हैं यह हम लोग एक मिनिट देना यह हम लोग deal कर रहे हैं individual stock से यहाँ पर अभी हम लोग individual stock का return कैसे calculate करते हैं तो सबसे पहले हम लोग क्या देख रहे हैं holding period return holding period return क्या बताता है कि कोई भी share को hold करने से वज़े से कितना मेरे को return मिल रहा है holding period return का मतलब क्या हुआ कोई भी share को जब मैं hold कर रहा हूँ उससे मेरे को जो return मिल रहा है उसको में क्या बोलूँगा holding period return holding period return को हम दो पार्ट में divide करते हैं एक होता है capital appreciation दूसरा होता है current yield capital appreciation का मतलब या देना कभी भी एक share का price जब हम लोग खरीतते हैं उसके बाद जब उस share का price बढ़ जाता है वो जो price बढ़ रहा है उसको हम क्या बोलते है capital appreciation इसको calculate कैसे करते हैं तो इसको calculate कैसे करते हैं हम लोग closing price minus opening price divided by opening price यहां पे हम लोग opening price को base लेके देख रहे हैं कि closing price कितना जादा बढ़ गया है और into hundred कर देते हैं क्या हो जाएगा percentage के basis इस पर हमको मिल जाएगा ठीक है और current yield का मतलब क्या होते है अब share हमने खरीद है तो share पर हमको कभी कभी क्या होते है distribution होता है dividend का जब dividend मिलता है ना तो हम लोग क्या करते है dividend upon opening price जिस price पर मैंने खरीद है उसको base लेके मैं देखता हूँ कि मैंने कितना percentage rate of return का मतलब क्या होता है कि यह जो अपने first part holding period return सी का इसमें क्या हो रहा है हम हर साल का return निकाल सकते हैं अब हर साल का return निकाल ले रहे है बट यह return का निकालने का फाइदा क्या है तो अब क्या समझ लो मैं आज खड़ा हूँ मेरे को जानना है कि अगले साल मैं कितना earn करूंगा और उसको जानने के लिए समझ लो मेंको past data दिया हुआ है मेरे को क्या दिवा हुआ है past data past data मतलब समझ लो infosys का share हम लोग past है अब हम लोग क्या कर रहे हैं पिछले 5 साल के returns को देखके expect कर रहे हैं अगले साल कितने का mere को क्या होगा return मिलेगा तो इसमें क्या करूंगा सबसे पहले हमको दिया रहता है question में years और return हमको क्या करना होगा ह कहां पे returns का पहले total करना बाहँगा returns का total कर लेंगे Summation rate expected return निकालने के लिए तो r bar is equal to summation r upon n क्या करेंगे, r bar is equal to summation r upon n, उसके बाद अगर expected data दिया है, expected data का मतलब क्या होता है, कि समझ लो, मेरे को देगे रखा है, कि infosys की price, एक साल में, अगर government ने अच्छा performance दिया, तो 15% हो सकती है, या फिर government ही change होगे, तो समझ लो 10% है, और अगर same government है, बट काम अच्छे से नहीं हो तो यहां पर हम लोग क्या लेंगे, probability और return, probability क्या है, कि यह event के होने की probability कितनी होगी, ठीक है, तो हम इसको percentage में भी देखता है, या फिर, हम लोग decimal में भी देखते है, तो यहां पर, फिर हम क्या करेंगे, यह probability दी हुई है, इसको हम लोग return से multiply करेंगे, तो हमको क्या मिल ज गया हमारा individual stock को लेके but अगर हमको portfolio का Δिया हुआ है तब हम क्या करेंगे portfolio का दिया हुआ हो है तो हम población हग आध्र vaccination चाहे तुमको pass data दिया हो या expected data दिया हो सबसे पहले हमको क्या करना है returns find करना है किसके individual stock के जब हमारे पास returns मिल गए सारे stocks तो हम क्या करेंगे, सब के weights दिखेंगे, अब weights कैसे होंगे, अगर हमको investment दिया हुआ है, तो हम लोगों देखा था ना, कि समझ लो, infosys में अगर हमने 2 करोड लगाये हैं, और total investment भारा 10 करोड है, तो कितना weight हुआ, इसका 0.2, तो हम क्या करेंगे, सबसे बहले stock लिखेंगे, return लिखेंगे, और weights लिखेंगे, उसके बाद weight into return कर देंगे, और जो ये weight into return किया है, इसका जब हम total करेंगे, तो हमको क्या मिल जाएगा, portfolio का return मिल जाएगा, तो ये part था हमारा return निकालने का, जहाँ पर हमने सबसे पहले देखा individual stock का and then portfolio का, फिर हम लोग किस पर आये थे, risk प होता है, risk basically यह होता है हमारा fluctuation, fluctuation किस चीज़ का, जो मैं return कमाने वाला हूँ, अगर मैं बोल रहा हूँ, कि infosys पे मैं को 12% return होने वाला है, और इसमें risk बोला गया है, कि मेरा जो share है, वो ये return 15% उपर जा सकता है, या नीचे 5% जग जा सकता है, तो ये मेरा risk है, risk क्यों है, क्योंकि देखो, risk अगर आप देखोगे ना तो ये negative term नहीं है, ये basically आपको बताता है कि आपको जो मिलने वाला है वो sure shot नहीं है, मतलब infosys पे मैं expect कर रहा हूँ 12%, पर ये उपर बढ़ सकता है 15% या फिर नीचे गिर सकता है कितने तक 5% तो अगर मैं individual stock के basis पे जाओं, तो मैं risk किसे निकालता हूँ, तो अगर मैंको past data दिया हूँ, past data में क्या दिया रहता है हमको, past data में हमको याद रखना हमेशा years दिया रहता है और return दिया रहता है, years दिया रहता है और return दिया रहता है, तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, return calculate करेंगे, कौन सा, expected return, कि हम लोग को अगले साल कितना return होने वाला है तो उसके लिए क्या करेंगे सबसे पहले summation r कर लेंगे क्या करेंगे summation r और उसके बाद summation r करने के वाद हमको क्या मिल जाएगा सबसे पहले return मिल जाएगा फिर हम क्या calculate करेंगे deviation deviation एक बार calculate कर लिया क्या बोल रहो deviation एक बार हमने calculate कर लिया तो याद रहना मेंशा deviation का total कितना आता है past data के case में 0 तो इसके वज़े से हम deviation का use नहीं कर सकते तो हम लोग क्या करते है deviation का square कर देते हैं तो deviation का square कर देते हैं और उसका फिर sum कर देते तो हम लोग कर रेस का formula क्या बन जाता है summation d square upon n ऐसे ही अगर हमको expected data दिया हुआ है तब हमको क्या क्या दिया रहते है probability देके रखा है और return देके रखते है तो सबते पहले हमको क्या करना पड़ते है expected return calculate करना पड़ते है तो उसके लिए हम लोग क्या करते है portfolio into return sorry portfolio बोल रहा हूँ probability into return करना पड़ता है फिर probability into return का हम लोग क्या करेंगे total कर लेंगे तो उससे हम गो क्या मिल जाएगा return मिल जाएगा जो भी है stock का उसके बाद फिर से हम deviation करेंगे याद रखना ये deviation का sum हमेशा 0 नहीं होता क्योंकि हमारा return पे influence किसका है probability का तो हमेशा याद रखना है ये deviation हमेशा 0 नहीं होगा मतलब तुम cross check कर रहे हो कि तुमारे deviation 0 नहीं हो रहा तो इसका मतलब तुम लोग गलत नहीं हो ठीक है हमेशा next फिर हम क्या करेंगे probability into deviation का square कर देंगे और इसका sum कर देंगे इसका जब total कर देंगे तो हमको risk मिल जाएगा तो risk का formula क्या बन जाएगा under root summation of probability into d square ये था हमारा risk in case of individual stock next राज़ा था हमारा portfolio portfolio का हमने formula देखा था risk का क्या था weight of a square into risk of a square weight of b square into risk of b square into two times of weight of b into covariance ठीक है याद है ना तो इसमें हम लोग को new क्या आया था item covariance of a, b covariance का मतलब क्या है relation relation किसका दोनों stock का a and b का अब a and b का relation हमको क्यों जानना है क्योंकि क्या होता है जब ये shares move होंगे तो उनका relation बहुत जादी चीज़े define करेगा कि रिस्क हमारा कम हो रहा है या नहीं अगर हमारा रिस्क कम हो रहा है तो covariance के वज़े से जो हिया रिस्क है ये कम हो जाएगा ठीक है अब हमने कल कल के दिन मतलब जो फर्स लेक्चर होगा था उसमें past data के शिसाब से देखा था तो हमको क्या-क्या दिया रहा था question में हमको ये दिया होँ था return of a दिया रहा था return of b दिया रहा था अब हमको चाहिए क्या-क्या हमको सबसे पहले तो ये equation के हिसाब से weight of A चाहिए, risk of A चाहिए, weight of B चाहिए, risk of B चाहिए और covariance of A, B चाहिए, ठीक है, तो ये 5 elements चाहिए, अब ये 5 elements को कैसे निकालना है तो सबसे पहले, question में हमेशा जाद रखना, weight एक तो दिया होगा, या फिर हमको weight calculate करना पोड़ेगा weight कैसे calculate करेंगे, same, कि A में कितना invested हो, total investment हमारा कितना है, तो उसके basis पर हम weight निकाल सकते है अब question में हमेशा जाद रखना, year, return of A और return of B दिया रहेगा, तो हमको इतना बड़ा table बनाना पड़ेगा सबसे पहला process क्या है, सबसे पहले हम return निकाल लेंगे A का, फिर return निकाल लेंगे B का, और उसके बाद वापित से same deviation निकाल लेंगे A का, deviation square निकाल लेंगे A का, फिर deviation B निकाल लेंगे और deviation B का square निकाल लेंगे और जो हमारा deviation A और deviation B आया है उन दोनों को multiply कर देंगे तो इससे हमको क्या मिल जाएगा सबसे पहले risk of A मिल जाएगा risk of A कैसे मिलेगा summation dA square upon n और फिर summation B कैसे मिल जाएगा summation dB square upon n और उसके बाद हमको क्या निकालना पड़ेगा covariance covariance क्या है? relation अब relation है तो क्या करना है हम लोग deviation of A और deviation of B को जो multiply किया था उसका sum ले लेंगे और divide के से कर देंगे n से हैं तो हमको ये सारे elements मिल जाएगे हम क्या करेंगे फिर इस formula में put करेंगे तो हमको क्या मिल जाएगा क्या मिल जाएगा? portfolio का risk are we clear? चलो एक काम करो अगर किसी को photo या फिर notes लिखने है तो वो लिख सकता है मैं इसको fullscreen कर देता हूँ जाएगा जाएगा ठीक है? इतना पाट हो गया चलो आज हम लोग स्टार्ट करेंगे फिर हमारा अगर portfolio का risk in case of portfolio risk in case of expected data expected data का मतलब क्या हुआ? जब हमको probability देके रखा है और हमको क्या बोल रिटर्न्स देके रखा है तब हम क्या कैसे calculate करेंगे? चलो आजा question देख लेते हैं यह देखो क्या दिया हुआ है question में calculate expected return standard deviation of the two investment A and B exclusively exclusively बोला है मतलब क्या है? उन दोनों का separately like अगर individually usually A stock में अगर मैं invest कर रहा हूँ तो return और उसका standard deviation क्या होगा? और अगर B में कर रहा हूँ तो उसका return और standard deviation क्या होगा? and also if total investment is divided one half in each ठीक है? clear है? चलो अभी यह हमको data देके रखा है तो हम यह data को ले लेते हैं एक मिनट यह work नहीं कर रहा हूँ अच्छे से अटा कर रहा है थोड़ा? ठीक है एक काम करते हैं हम लोग question लिखी लेते हैं ठीक है हमको क्या-क्या दिया हुआ है ठीक है स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हमको scenario दिया हुआ है फिर हमको देखे रखा है probability फिर हमको देखे रखा है return of A फिर हमको देखे रखा है return of B ठीक है? चला पहले यह सब data हम लोग copy कर लेते हैं ठीक है? यहाँ पे लिख लेते scenario उसके बद यहाँ पे लिखते probability यहाँ पे लिखते return of A यहाँ पर लिखते है, return of B ठीछ, चलो देखते हैं, क्या दिया हुआ है सिनारियो दिया हुआ है RSE सिनारियो देखे रखा है RSE ठीछ है, probability क्या के देखे रखी है 0.2, 0.5 0.3 0.2, 0.5 0.3 A का return क्या क्या दिया हुआ है 12, 15, 20 12, 15, 20 उसके बाद lastly, 10, 16, 12 ठीक है 10, 16, 12 यहाँ पर लिख ले न, question number 5 अब देखो, यह चीज़े हमको दी हुई है अब हम सबसे पहले क्या करेंगे formula लिख लेते हैं क्या होता है formula हमारा क्या formula होता हमारा under root of weight of A square risk of A square plus weight of B square plus risk of B square plus 2 times of weight of A weight of B into covariance of AB ठीक है अब सबसे पहले तो यह expected data वाला है तो हमको weight A और weight B ठीक है, सबसे पहले तो individual stock का risk and return पूछाता न ठीक है, तो एक काम करते पहले individual stock का risk क्या आएगा तो अगर मैं A का निकालूंगा तो A का formula क्या बनेगा under root summation of P D square A upon upon N ने आएगा क्यों, क्योंकि expected data का है ठीक है, तो यह आएगा और दूसरा B का बही आएगा B का क्या आएगा, under root summation of P D B square यह आएगा, तो इसके लिए हमको क्या-क्या चाहिए होगा ठीक है, सबसे पहले तो मेरे को return of A निकालना पड़ेगा, तो return of A के लिए क्या करूँगा मैं, सबसे पहले P into R A निकालूँगा हाना, P into R A निकालूँगा फिर return of B लगेगा तो return of B निकालने के लिए मैं क्या करूँगा P into R B करूँगा हाना फिर A का return आगया, B का return आगया फिर क्या करेंगे, हम लोग deviation करेंगे तो deviation में क्या आएगा formula D A is equal to R A minus R A bar, उसके बाद D A का square कर लेंगे नहीं, गलती है बुल्ला मत formula के हिसाब से हमको क्या चाहिए हमको चाहिए P into D A square क्या चाहिए हमको P into D A square वैसे ही हम लोग B का भी करेंगे B का क्या करेंगे सबसे पहले deviation कर देखेंगे तो D B is equal to R B minus R B bar और उसके बाद क्या करेंगे P into D B square ठीक है, बहुत बढ़ा table होंगे, देखो कितने हम लोग ने बना है एक, दो, तीन, चा, पांच, छे, साथ, आट, नौ, दस दस बने हैं इसमें, ठीक है, टोटल अब एक एक करके calculate करना start करते हैं ठीक है, तो सबसे पहले हमको probability into return of A करना है तो 0.2 into 12 किता रहा है, 2.4 फिर 0.5 into 15, that is 7.5 next, 0.3 multiply by 20, that is 6 next, इसका total कर लो, कितना रहा है तो 6 plus 7.5 plus 2.4 that is 15.9 ठीक है, अब हमारा formula क्या होते है, return of A का summation of P into R A एक मिनट, यह root नहीं आएगा summation of P into R A तो कितना रहा हमारा answer 15.90% ठीक है, ऐसे return B का calculate करते है तो B का return कितना रहा है तो 0.2 multiply by 10, that is 2 0.5 into 16, that is 8 0.3 into 12, that is 3.60 इसका total कितना रहा है 13.60 तो return of B कितना है, summation of P into R B that is 13.60% clear है के इतना part, ठीक है आगे आते है, deviation के part पे, तो deviation कैसे calculate करेंगे तो return दिख रहा है, आप लोग को यह 12 और यह 15.9 इसको लेगे, तो 12-15.9, that is minus 3.90 next 15-15.9, that is minus 0.90 next, 20-15.9, that is 4.10 clear है ना? आगे next क्या करना है, हमको P से D A square को multiply करना है तो हमेशे आद रहना, इसमें कैसे करना calculator लेना, सबसे पहले D square करो तो क्या करोगे, 3.9 into 3.9, that is 15.21 और फिर multiply करो, किसे probability से, that is 0.2, तो आरा है हमारा answer 3.042 तो हम ले लेंगे 3.04 वैसे ही next 0.9 multiply by 0.9, that is 0.81 multiply by 0.5 तो आरा है 0.405 तो 0.41 ले लेंगे क्या करते हैं हम लोग, risk of a निकाल लेते हैं, तो risk of a क्या आता है under root of under root of summation of p into dA square, तो कितना आ रहा है under root of 8.49 that is 2.91 2.91 percent ठीक है, clear है क्या, risk कैसे निकाला हमने a का, अब b का भी वैसे ही निकालो, तो कितना आ रहे ठीक है, कितना है, देखो हाँ, तो हमारा return b का कितना था 10 था और 13.6 से compare करेंगे, तो 10-13.6 that is minus 3.60 next, 16-13.6 that is 2.40 उसके बाद 12-13.6 that is minus 1.60 यह क्या आ गया, यह हमारा deviation आ गया, फिर से हम क्या करेंगे p into db square तो सबसे पहले हम deviation का square लेंगे तो 3.6 multiply by 3.6 multiply by 0.2 that is 2.59 उसके बाद 2.4 multiply by 2.4 multiply by 0.5 that is 2.88 next 1.6 का square multiply by 0.3 that is 0.77 इसका total कर लो कितना आ रहे 2.59 plus 2.88 plus 0.77 that is 6.24 तो रिस्क कितना आ गया b का तो अंडर रूट of summation of pdb square which is equal to under root 6.24 which is equal to 2.50 percent ठीक है? clear है? यहाँ पर अभी हमारा first part खतम हुआ है question का देखोगे ना question तो समझेगा, देखो क्या बोला था? calculate expected return and standard deviation of the following two investment A and B exclusively तो अभी हमने A and B का exclusively return और risk calculate करके दे दिया आगे क्या बोला है? and also if total investment is divided one half is each इसका मतलब क्या है? यहाँ पर बोल दिया गया है कि जो हम लोग investment करेंगे उसमें weight of A रहेगा 50 और weight of B रहेगा 50 clear है? ठीक है एक काम करो पहले यह first part जितना भी अभी ताख हमने लिखा है यह note down कर लो ठीक है? शाद जहां जो हमने ताद झाल झाल प्रक्राइब कर दो प्रटफोलियो के रेटर्न के लिए हमारा फॉर्मुला के यहां पर दिखरा होगा तुम लोंको weight of A into risk of A weight of B square into risk of B square into 2 times weight of A into weight of B into covariance of A and B अभी यह जो हमने first part किया है इससे हमको क्या मिल गया अभी और question में जो दिये होग है weight of A पता है हमको weight of A कितना है 0.50 weight of B कितना है हमको पता है 0.50 risk of A पता है risk of A कितना है 2.91% और risk of B कितना है 2.50% अब क्या चीज नहीं पता हमको नहीं पता है वो है covariance of A, B अब covariance कैसे calculate करते है in case of probability same चीज रहेगा बट एक चीज डिफरेंट हो जाएगी वो क्या? वो होगी summation of P into D A D B क्या हो जाएगा? summation P into D A into D B अब देखो उपर वाले data से हम लोग कुछ-कुछ data ले सकते हैं तो एक काम करते हैं सबसे पहले table बना लेते हैं अब हम लोग को उपर वाले data से क्या-क्या चाहिए ठीक है? तो सबसे पहले तो हमको उपर वाले data से चाहिए probability तो probability कितनी थी? 0.2, 0.5, 0.3 ठीक है? तो dA कितना निकाला था हमने? माइनस 3.9 उसके बाद माइनस 0.9 and lastly 4.1 next हम लोग क्या देखेंगे? dB dB कितना था? माइनस 3.6 next 2.4 next माइनस 1.6 चीक है? तो हमार पाद सारा data आ गया अब हम लोग क्या करेंगे? हम calculate करेंगे p into dA into dB तो इससे हमको क्या मिल जाएगा? covariance तो करो अब किस चीज का दियान दोगे? माइनस 1 का ठीक है? तो देखो dA में कितना है? माइनस 3.9 multiply by माइनस 3.6 तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा? प्लस into 0.2 that is 2.81 तब का है है? 2.81 उसके बाद next 0.9 multiply by 2.4 किसका साइन आएगा? माइनस का क्योंकि देखो a के साथ dA का माइनस है बर dB का प्लस है तो माइनस into प्लस माइनस हाता है तो कितना है? माइनस 1.5 into 0.5 that is एक मिनट कुछ गलत लिया कि हमने? ठीक है 0.9 multiply by 2.4 into 0.5 that is minus 1.08 next 4.1 multiply by minus 1.6 तो आंसर क्या आएगा? minus ठीक है? minus 6.56 into by 0.3 that is 1.97 ठीक है? चलो और ये minus में आएगा इसका टोटल कर लो कितना आ रहे? 2.81 minus 1.08 minus 1.97 that is minus 0.24 ठीक है? तो अब निकाल लेते covariance तो covariance of A, B is equal to summation of P into DA into DB that is minus 0.24 अब सारा data अवेलेबल है तो चलो risk निकाल लेते है portfolio का तो risk of portfolio is equal to under root of weight of A square into risk of A square plus weight of B square into risk of B square plus 2 times of weight of A weight of B covariance of A, B ठीक है? चलो सब लिखते हैं क्या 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 है? weight of A square कितना है? 0.5 का square फिर हाँ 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 risk कितना देखे रखा है? 2.91 का square plus weight of B कितना है? 0.5 का square into 2.5 का square plus 2 times of 0.5 0.5 into covariance कितना दा? minus 0.24 चीक है? चलो calculate कर लेते हैं तो कितना आ रहे? 0.5 into 0.5 into 8.49 that is 2.1225 plus 0.5 का square multiply by 6.24 that is 1.56 उसके बाद last 2 into 0.25 multiply by 0.24 that is minus 0.12 तो कर लेते हैं 1.1225 plus 1.56 minus 0.12 that is हमारा answer आ रहे है under root 3.5625 which is equal to 1.89 ठीक है? तो portfolio का risk कितना आया? 1.89 परसेंट आवी clear? ठीक है? तो table मतलब table क्या है? formula की जो requirement है उस हिसाब से हम लोग क्या करेंगे? table की columns बनाएंगे ठीक है? चलो clear है न इतना part? ठीक है? एक काम करो आप लोग ये note down कर लो उसके बाद हम आगे का देखते हैं ठीक है यहाँ पर अभी हमने past data और expected data के हिसाब से portfolio का risk कैसे calculate करते हैं वो देख लिया अब कुछ चीज़े डिसकस करना चाहता हूँ मैं देखो एक simple सी बात समझो अभी हमने क्या देखा एक मिनिट अभी हमने क्या देखा कि portfolio का risk कैसे calculate करते हम लोग तो हम लोग का formula था weight of a square risk of a square plus weight of b square risk of b square plus two times of weight of a weight of b into covariance of a b ठीक है अब यह formula को देखके तुमको किस चीज़ की याद आती है कौन से formula की याद आती है यादे बच्पन में हमने पढ़ा था a plus b का whole square वाला formula तो अगर मैं बोलू अगर मैं बोलू कि यह जो covariance है यह covariance मेरा risk काटी नहीं रहा risk काटी नहीं रहा इसका मतलब क्या है कि जो हम लोग a stock और b stock का जब लेके आए है अब उन दोनों में अगर हम diversification कर रहें तो क्या होना चीए फाइदा होना चीए फाइदा कैसा कि हमारा risk कम हो जाए पर समझ लो risk कम हो ही नहीं रहा अगर मैं बोल दूँ कि मेरा formula है under root of यह वाला part सेम है plus two times of weight of a weight of b into risk of a into risk of b तो तुमको क्या दिखेगा अंदर वाला formula एक काम कहता हूँ यह भी लिखे देता हूँ वना confusion होगा तो तुमको क्या दिख रहा है कि अंदर वाला part एक हमारा formula है तो formula के हिसाब से क्या हो जाएगा under root of weight of a risk of a plus weight of b into risk of b इसका whole square है यह अगर whole square है तो यह root के साथ cancel हो जाएगा तो यह क्या हो गया हमारा weight of a risk of a plus weight of b into risk of b यह क्या गया हमारा risk of portfolio कब? जब हमारा risk कुछ भी नहीं cut रहा clear है क्या? जब हमारा कुछ भी risk cut नहीं रहा diversification करने के वज़े से तो हमारा formula क्या बन जाएगा? weight of a into risk of a plus weight of b into risk of b but but sir आपने यहाँ पे covariance के जगब पे risk कैसे ले लिया? तो मैंने क्या बताया था? covariance का मतलब क्या होता है? दोनों stock का relation अब दोनों stock का समझ लो हमको risk दिया हुआ है तो अगर मैं उन्दों को multiply कर रहा हूँ और मैं को पता है risk का कट नहीं रहा तो क्या मैं बोल सकता हूँ? covariance of a,b is equal to risk of a into risk of b ठीक है? यह कब बोल रहा हूँ? जब risk कुछ भी नहीं कट रहा तो यह जो risk कुछ भी नहीं कट रहा यह हम लोग कैसे define करते हैं? तो याद रखना उसके लिए हम यहाँ पर एक multiplication करते हैं that is r किसे multiply करते हैं? r और r को हम क्या बोलते हैं? r होता है हमारा coefficient correlation ठीक है? क्या होता है r हमारा? coefficient correlation यह क्या define करता है? कि जो relation है वो covariance और risk of a into risk of b में क्या है? अगर मैं बोल रहा हूँ risk कुछ भी नहीं कट रहा इसका मतलब r की value क्या आ गई? 1 अगर मैं इधर r की value 1 पुट करूँ तो क्या आएगा हमको? directly covariance a b का is equal to risk of a into risk of b ठीक है? तो यह r क्या define करता है? r define करता है relationship between risk of a and risk of b कि अगर a का share उपर जाएगा तो b का share नीचे आएगा कि क्या होगा? वो relation को r explain करता है ठीक है? तो जो r होता है यह r की value जो होती है हमारी minus 1 से लेके 1 के बीच में होती है 1 का मतलब क्या होता है? बिलकुल risk नहीं कटेगा और minus 1 का मतलब क्या होता है? पूरा का पूरा risk कट जाएगा पूरा का पूरा risk कट जाएगा ठीक है? और यहाँ पर एक 0 आता है 0 का मतलब क्या होता है? कि a और b के बीच में कुछ भी relation नहीं है a और b के बीच में कुछ भी relation नहीं है ठीक है? इत्तापट clear है क्या? ठीक है? तो एक काम करो, heading लालो, लिखो उसाथ में, ठीक है, correlation, coefficient, ठीक है, correlation, coefficient, इसके bracket में लिखना, r, ठीक है, इसके अंदर लिखना, r से, ठीक है, इसके अंदर लिखना, it measures the, it measures the closeness, it measures the closeness of the relationship between two securities, it measures the closeness of the relationship between two securities, ठीक है, इसके नीचे क्या करना, लिखना, r is equal to plus one, r is equal to plus one, r अगर हमारा plus one है, इसका मतलब क्या है, risk of stock, risk of stock, do not offset each other, इसका मतलब क्या हुआ, कि अगर मैं दो stocks में invest कर रहा हूँ, मैं diversification कर रहा हूँ, तो उससे क्या मेरा risk कम होगा, नहीं होगा, क्यों नहीं होगा, क्योंकि अगर हमारा r plus one है, तब हमारा क्या होगा, risk of a into risk of b, हमको क्या मिल जाएगा directly, covariance, वैसे ही, next लिखना, r is equal to minus one, risk of stock offset each other, risk of stock offset each other, and last लिखना, r is equal to zero, no predictability, no predictability of movement, इसका मतलब क्या है, जो a और b का stock का movement है, उसके बीच में कोई भी relation नहीं है, तो ये था हमारा correlation coefficient, correlation coefficient क्या define करता है, कि कैसा relation है, जो दो stocks में हम लोग invest कर रहे हैं, उनका, क्या उन दोनों stock में invest करने के वज़े से, जो मैं diversification कर रहा हूँ, उसका में को फाइदा होगा या नुकसान होगा, मतलब नुकसान नहीं होगा, लेकिन क्या इसका फाइदा है की नहीं है, क्योंकि अगर मेरा R प्लस 1 है, तो मेरे को अलग-अलग invest करने का कोई फाइदा है नहीं है, क्योंकि मेरा risk कम होईगा ही नहीं, बट अगर मेरा R माइनस 1 है, तो क्या हो रहा है, दोनों stock एक दूसरे के risk को क्या करेंगे, offset करेंगे और अगर मेरा R 0 हो गया इसका मतलब क्या है दोनों के बीच में कुछ relation नहीं है ठीक है A उपर जाता है तो B नीचे जा रहा है फिर अगली बार क्या हो रहा है A उपर जा रहा है तो B भी उपर जा रहा है तो यहाँ पर कुछ relation नहीं दिख़ा ठीक है तो इसको हम बोलते हैं correlation coefficient अब R के आने के बाद हमारा क्या होगा हमारा portfolio के risk का formula थोड़ा सा change कर लिया हमने क्या आ गया weight of A square into risk of A square plus weight of B square into risk of B square plus two times of weight of A weight of B risk of A risk of B into R ठीक है clear है इतना part चलो इसके related ना एक-दो sums करते हैं तो थोड़ा comfortable आएगा जब तक हम लोग theory सीखेंगे ना theory के through हम लोग SFM कभी नहीं सीख पाएंगे ठीक है तो कुछ questions लेते हैं तो questions के through हमको थोड़ा idea आएगा कि हम लोग कर क्या रहे हैं ठीक है यह देखो यह जैसे question दिया हुआ है the return in two securities ठीक है the return in two securities and their associated probabilities are given below find out the value of R हमको क्या find करना है R की value अब R की value find करने के लिए हमको क्या क्या देखे राखा है probability देखे रखा है हमको return देखे रखा है x का return देखे रखा है y का तो अभी हमने क्या बनाया था formula अभी हमने क्या formula बनाया है यह आया कहां से है yellow part covariance से आया है हना तो क्या हम बोल सकते है कि covariance of a b का formula यह बन सकता है risk of a into risk of b into r ठीक है तो अब जो question number 6 दिया हुआ है हमको हमको उसमें दिया क्या क्या है हमको probability देदिया है हमको x का return देदिया है हमको y का return देदिया है तो एक काम करते है पहले table बना लेते हैं चीक है तो सबसे पहले हमको क्या देखे रखा है probability चीक है कितनी देखे रखे रखे 0.2 0.2 0.3 0.1 0.25 and 0.15 ठीक है उसके बाद x का return देखे तक है तो r of x ले लेते हैं कितना है 12 15 minus 7 11 and 7 next r of y देखे रखा है 15 12 15 minus 4 and 6 15 चले given data तो हमने ले लिया अब देखो हमारा formula क्या है हमारा formula है covariance of a b into risk of a into risk of b into r अब हमको r find करना है तो r find करने के लिए हमको क्या चाहिए यह तीनों चाहिए होगा covariance चाहिए होगा risk of a चाहिए होगा risk of b चाहिए होगा तो अब हम क्या करेंगे यहाद है अब हम लोग portfolio का risk निकालते तो हम लोग यही तीनों चीज़े निकालते हैं चलो बड़ा वाला table बनाएंगे start करते हैं सबसे पहले return निकाल लेते हैं x का ठीक है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे calculate p into rx चलो 0.2 multiply by 12 that is 2.4 next 0.3 multiply by 15 that is 4.5 next 0.1 multiply by minus 7 that is minus 0.70 next 11 into 0.25 that is 2.75 and lastly 0.15 multiply by 7 that is 1.05 ठीक है चलो total कर लेते हैं 1.05 plus 2.75 plus 4.5 plus 2.4 minus 0.7 that is 10 ठीक है तो हमारा return x का कितना आ रहा है summation of p into rx that is 10% ठीक है ऐसे ही हम लोग क्या calculate करेंगे y का भी तो p into r y तो सबसे पहले 0.2 multiply by 15 that is 3 next 0.3 multiply by 12 that is 3.6 next 0.1 multiply by 15 that is 1.5 next 0.25 multiply by minus 4 that is minus 1 and lastly 6 into 0.15 that is 0.90 कर लेते हैं तो 3 plus 3.6 plus 1.5 minus 1 plus 0.9 that will give us 1 minute कुछ तो गलत क्या 3 3.6 plus 1.5 plus 0.9 minus 1 8% आया सब का आया क्या ठीक है तो यहां पे लिखलो risk of y sorry return of y p into r y which is equal to 8%. अब return आ गया तो अब हम क्या calculate करेंगे deviation ठीक है तो सबसे पहले हम dx calculate कर रहे हैं अभी मैं उसका अंदर का पार्ट नहीं लिख रहा हूं क्या लिखते है हम लोग return of x minus sorry हम लोग क्या लिखते हैं dx is equal to rx minus rx bar अभी मैं इतना full नहीं लिख रहा हूं तो अब तुमको समझना पड़ेगा ठीक है तो dx निकालो क्या आएगा सबसे पहले 12 minus 10 that is 2 next 15 minus 10 that is 5 minus 7 minus 10 minus 17 next 11 minus 10 1 फिर 7 minus 10 minus 3 next क्या calculate करेंगे हम next क्या calculate करेंगे p into dx square तो चलो करो 2 into 2 that is 4 multiply by 0.2 that is 0.8 next 5 का स्कूर 25 multiply by 0.3 that is 7.5 17 का स्कूर 289 multiply by 0.1 that is 28.9 next 1 का स्कूर 1 multiply by 0.25 that is 0.25 and lastly 3 का स्कूर 9 9 multiply by 0.15 that is 1.35 ठीक है चलो सम कर दो इसका 0.8 7.5 28.9 plus 0.25 plus 1.35 आ रहे हमारा 38.80 परसेंट चीक है 38.80 चीक है चलो रिस्क कालकुलेट कर लेते हैं तो रिस्क कितना एगा एगा एक्स का तो रिस्क का एगा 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 चलो, ऐसी y का कर लेते हैं, y का करने के लिए सबते पहले हम क्या calculate करेंगे, dy, तो dy देखो कितना आ रहे है, 15-8, that is 7, next 12-8, that is 4, 15-8, that is 7, फिर-4, minus 8, minus 12, 6-8, minus 2, next, next probability into dy square, तो 7 का square, 49, multiply by 0.2, that is 9.80, next, 4 का square, 16, multiply by 0.3, that is 4.80, next, 7 का square, 49, multiply by 0.1, that is 4.9, next, 12 का square, 144, multiply by 0.25, that is 36, lastly, 4, multiply by 1.5, that is 0.6, कर लेते इसका total, तो 9.8, plus 4.8, plus 4.9, plus 36, plus 0.6, that is 56.10, तो risk y का कितना आ रहे है, under root of summation, p dy square, that is under root of 56.10, which will give us 7.49%, चीके, चल, इतना पार्ट कॉपी कर लो, एक हमारा लास्ट पार्ट बागी है, कौन सा लास्ट पार्ट बागी है, p into dx into dy, ठीके, यह लास्ट पार्ट बागी है, तब तक इतना तुम कॉपी कर लो, रिके, रहे हैंगे झाल, ठीके, दिर बागी है, बोल, नहीं, दो रोर पार्ट बागी है था है, कौन सा बागी है, शोर थार्ट बामी पार्ट बागी है, यह है के बागापी है, आ धनमारा रहे हैं, वहुपी कर दू़ Country, जू पार्ट है, अजीक NEXTुत भाही हैं, झाल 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 इतना पार्ट हो गया चल अब एक लास्ट पार्ट बाकिए हमारा इसमें कोवेरियन्स काल्कुलेट करनेगा तो वह कर लेते हैं ठीक है सबसे पहले हम डी एक्स इंटू डी वाई करेंगे और उसके बाद उसको probability से multiply करेंगे ताकि हमारा sign में गलती ना हो ठीक है तो पहला आया हमारा 2 x 7 x 0.2 next 5 x 4 x 0.3 5 x 4 x 0.3 6 next minus 17 multiply by 7 multiply by 0.1 that is minus 11.90 next 1 x minus 12 that is minus 12 into 0.25 that is minus 3 and last 3 minus 3 into minus 2 that is 6 multiply by 0.15 that is 0.9 ठीक है तो चलो टोटल कर लो 2.8 plus 6 minus 11.9 minus 3 plus 0.9 that is minus 5.2 आया सबका चलो अब covariance calculate कर लेते हैं तो covariance का formula क्या होगा तो covariance of x, y is equal to summation of p into dx into dy which is equal to which is equal to minus 5.20 ठीक है अब हमारे पास सारे के सारे items आ गए तो अब क्या करेंगे हम लोग covariance वाले उपर वाले formula में टालेंगे तो क्या आता है covariance of x, y is equal to risk of x into risk of y into r ठीक है तो covariance हमारा कितना आया minus 5.20 is equal to risk of x कितना है 6.23 multiply by 7.49 multiply by r ठीक है तो इन दोनों को हम क्या करेंगे इसको divided में लेके जाएंगे तो क्या आजेगा minus 5.20 divided by 6.23 multiply by 7.49 ठीक है तो r की value कितने आ रही है r की value आ रही है minus 0.11 ठीक है are we clear चलो note कर लो इतना part ठीक है clear है ना ठीक है अब आते हैं हम लोग next question पर ठीक है काम करते हैं हाँ पर question number 7 लेते हैं देख लेते question number 7 क्या दिया हुआ है हमको देखो क्या बोला है security a has a expected return of 20 percent security a है उस पर हमको कितना return expected है 20 percent and a standard deviation of 30 percent और इस कितना बोल दिया 30 percent security b has an expected return of 26 percent and standard deviation of 60 percent ठीक है उसके बाद if the correlation between a and b is 0.5 यह क्या है हमारा r what is the expected return standard deviation of a portfolio comprising of 40 percent of security and 60 percent of security b तो सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग सबसे पहले हम लिखेंगे key data तो क्या-क्या data given था सबसे पहले तो हमको weight देके रखा था weight of a weight किता दिया था 0.4 और weight of b किता था 0.6 ठीक है उसके बाद आगे क्या बोला था a का था return 20 और risk था 30 return of a 20 risk of a 30 वैसे ही return of b था 26 और risk था 60 return of b 26 और risk हो था 60 ठीक है तो यह हमने क्या बना लिया key data कि हमर को क्या-क्या question में data दिया था अब क्या निकालेंगे हम portfolio का risk तो portfolio का risk का formula क्या था हमारा under root of weight of a square risk of a square plus weight of b square plus into risk of b square plus 2 times of weight of a weight of b risk of a risk of b into r ठीक है अब r क्या दिया हुआ था question में यहां देख्या 0.5 ठीक है चलो values put करते answer निकालते एगदम simple था question दा तो weight of a कितना है 0.4 का square into by risk of a that is 30 का square अच्छा एक मिनट question में पूछा किया है what is the expected return and standard deviation अच्छा दोनों पूछा है return भी पूछा है और standard deviation भी पूछा है ठीक है पहला भी हमने risk calculate करना चालू किया दो risk की कर लेते है 0.6 का square multiply by 60 का square plus 2 times of weight of a weight of a कितना है 0.4 weight of b कितना है 0.6 into risk कितना है 30 60 और r कितना है 0.50 इतना पाट क्लिये रहे हाँ इतना पाट क्लिये रहे ना चलो calculate करते है तो सबसे पहले 0.4 का square multiply by 900 that is 144 plus 0.6 का square multiply by 3600 that is 1296 plus 2 into 0.4 into 0.6 into 30 into 60 into 0.5 that is 432 चलो इन तुनों का sum करो कितना आ रहे बताओ 144 plus 1296 plus 432 that is 1872 तो इसका root कर लेते है तो कितना आ रहे 43.27% कितना रहे 43.27% ये क्या आ गया हमारा risk आ गया अब हम लोग क्या करते है return calculate कर लेते है तो return of the portfolio क्या आता है formula weight of A into return of A plus weight of B into return of B तो weight कितना था A का 0.4 multiply by 20 plus 0.6 multiply by 26 तो 0.4 multiply by 20 आ रहे हमारा 8 plus 0.6 multiply by 26 आ रहे हमारा 15.6 तो total कितना आ गया 23.60% easy ठीक है कुछ जादा हमने दिमाग निलगा है इसमें हमको क्या है question में जो data दिया था उसके सबसे हमने formula में put किया और हमने risk और return निकाल लिया portfolio का ठीक है चलो इसको note down कर लो ठीक है हो गया लिखके चलो आगे बढ़ते है next question देखते है question number 8 अचा question number 8 ठीक है चलो question number 8 देखते है क्या बोल है the standard deviation of returns of two securities is 5% and 10% ठीक है तो यह क्या है risk दिया हुए and expected return is 8% and 12% the portfolio invested with 40% in the first security and 60% in the second security ठीक है calculate the expected return and standard deviation of the portfolio assuming that the correlation coefficient between the return is 1, 0 and minus 1 ठीक है तो अभी क्या बोला है हमको return और risk निकालना है portfolio का जहां पे हमको 3 correlation दिये हुए ठीक है तो देखो गे ना question में तो हमको return और risk दोनों निकालने को बोला है अब कौनसे formula में हमारा correlation आता है risk वाले में तो अगर risk वाले में correlation का formula आता है तो risk हमको तीन बार calculate करना पड़ेगा but return किते बार एक ही बार ठीक है चलो एक काम करते हैं पहले data निकालने देए ठीक है start करते है question no.8 लिखना हो key data ठीक है key data में क्या आएगा हमारा weight आएगा फिर return आएगा फिर risk आएगा चीक है और correlation आएगा तो r की हम लोग value दे देते हैं first plus one एक मिनिट plus one second value क्या थी zero third value क्या थी minus one चलो data देख लेते हैं risk है हमारा 5% and 10% risk क्या हमारा risk क्या हमारा 5% and 10% ठीक है फिर expected return ने 8% and 12% expected return ने हमारा 8% and 10% और weight क्या देखे रखे थे first वाले में 40% और second वाले में 60% तो 0.40 and 0.60 चीक है चलो मेरे साथ साथ में करो क्योंकि अभी हमारा जो last value क्योंशन था एकदम same to same था सबसे पहले हम return निकाल लेते the return of the portfolio is equal to weight of A into return of A plus weight of B into return of B right तो weight क्या क्या है 0.4 multiply by 8 plus 0.6 multiply by 10 एक मिनिट 10 था कि 12 था 12 था 12 था चीक है तो यह 12 कर लो तो 0.4 multiply by 8 that is 3.2 plus 0.6 multiply by 12 that is 7.2 तो हमारा आंसर आ रहे 10.40% आया सबका return 10.40 थीक है चलो अब रिस्क निकालते हैं तो रिस्क अफ दो पोर्टफोलियो वें रिस्क अफ़ इककोल तो plus 1 तो formula लिखना रिस्क का अंदर रूट आफ weight of A square plus risk of A square plus weight of B square plus into risk of B square plus 2 times of weight of A weight of B risk of A risk of B into R which is equal to weight क्या-क्या थे 0.4 तो 0.4 का square into risk कितना था 5 का square plus 0.6 का square into 10 का square plus 2 times of 0.4, 0.6 into 5 into 10, into 1 चलो calculate करो इसको कितना आ रहे 0.4 का square multiply by 25 that is 4 plus 0.6 का square into 100 that is 36 plus 2 into 0.4 into 0.6 into 5 into 10 that is 24 which will give us under root of 40, 64 which is equal to 8% आया सबका ठीक है next risk of portfolio when r is equal to 0 risk of portfolio is equal to same formula लिखना weight of a square formula लिखने की आदर डालना ठीक है क्योंकि कभी-कभी formula skip किये न examiner mark skip कर देगा सीधा ठीक है weight of b risk of a risk of b into r अंडर रूट ओफ 0.4 का square into 5 का square plus 0.6 का square into 10 का square plus 2 times of 0.4 0.6 5 10 0 अब तुमको दिख रहा होगा यह last वाले में 0 आ गया तो उसका तो 0 होगया और आगे वाले change नहीं हुए तो हमारा डेरेक्ली लिख सकते हम 4 plus 36 तो कितना है under root 40 तो 40 का root कितना होता है 6.32 ठीक है तो देखो हमारा risk कम हो गया जैसे हमारा r plus 1 से 0 पे आया हमारा risk क्या हो गया 8% से 6.32 पे आ गया next लेंगे risk of portfolio when r is equal to minus 1 तो वापे से risk of portfolio is equal to under root of weight of a square into risk of a square plus weight of b square into risk of b square plus 2 times of weight of a weight of b risk of a risk of b into r तो कितना है 0.4 का square into 5 का square plus 0.6 का square into 10 का square plus 2 times of 0.4 0.6 5 10 minus 1 तो क्या आ रहा है under root of 4 plus 36 minus 24 which is equal to under root 16 that is 4 percent चीक है चालो देखोगे तीनों का analysis तो जब हमारा r plus 1 था तब risk कुछ भी नहीं कट रहा था तो हमारा risk कितना आ रहा था 8 जब हमारा r थोड़ा सा कम हुआ r 0 पे आ गया हमारा risk कितना हो गया 6.32 percent और जब हमारा r minus 1 हो गया तब हमारा risk कितना हो गया 4 percent ठीक है इतना part clear है चलो काम करो note down कर लो जिस जिस ने भी note down नहीं किया वो note down कर लो मैं full screen कर देता हूँ एक second ना कर फिस कितना हो थे इता हूँ झाल भी झाल यूँ उन्यूट यूज प्रेशित झाल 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 ये भी हो गया पचल आजअओ नेक्स्ट क्वेशन करते हैं ये कौन जा हो थो क्वेशन नपर एट्थ चलो क्वेशन नमबर नाइन्ठ पर आते हैं क्वेशन नमबर नाइन्ड लिखना आओ question number 9 read करते है देखो क्या दिया हुआ है अधिती is interested in to construct a portfolio of security MNN तो अधिती क्या कर रही है एक portfolio बना रही है security M और N का she has collected the following information expected return देखे रखा है और risk देख रहा है अच्छा यह change कर ले न यह risk है 12% and 16% coefficient correlation between MNN is 0.16 ठीक है तो relation कैसा है दोनों के बीच का 0.16 आधिती want to constitute 5 portfolios अभी यह portfolios देखे रखे 5 कौन कौन से ठीक है अगर पूरा funds M में लगाया तो 50% M में and 50% N में 75% M में 25% N में 25% M में and 75% N में या फिर सारा का सारा इंवेस्ट कर दिया N में ठीक है तो हमको क्या calculate करना है सबसे पहले expected return calculate करना है expected return कैसे calculate होता है याद है ना weight of A into return of A plus weight of B into return of B ठीक है फिर उसका plus कर लेंगे तो हमको आ जाएगा ठीक है चलो start करते है ठीक है तो सबसे पहला सिनारियो क्या देके रखाए ठीक है all money invested in M all money invested in M ठीक है एक काम करते हैं पहले key data बना लेते हैं ठीक है ताकि चीज़े हमारे सामने रहे हैं ठीक है तो return ले लेते हैं पहले M और N एना return of M, return of N, risk of M, risk of N तो पहला है 20, 25 और नीचे वाला है 12, 16 ठीक है तो पहला सिनारियो क्या बोला हुआ है कि all funds invested in M ठीक है अगर मैं सारा का सारा पैसा M में लगा दूँ तो मेरे को return कितना मिलेगा तो return तो मेरे को M का ही मिलेगा that is 20 परसेंट और रिस्क भी किसका मिलेगा M का ही मिलेगा that is 12 परसेंट ठीक है second second क्या था 50 परसेंट इन M एंड 50 परसेंट इन 50 परसेंट इन M एंड 50 परसेंट इन तो weight of M हो गया हमारा 0.5 और weight of N हो गया 0.5 तो चलो पहले return निकाल देते हैं तो return आजाता portfolio का weight of M यूस करना weight of M into return of M plus weight of N into return of N that is 0.50 multiply by 20 plus 0.50 multiply by 25 that is 10% plus 12.5% that will give us 22.5% अब इसका इस रिस्क निकाल लेते हैं तो रिस्क कितना आएगा अच्छा हां हमको R भी देखे राखा था ना R देखे राखा था 0.16 तो रिस्क निकाल लेते हैं रिस्क कितना आएगा under root of weight of A square risk of A plus weight of B square into risk of B square plus 2 times of weight of A weight of B risk of A risk of B into R R चलो values put करो weight of A कितना है 0.5 का square into risk of A कितना था 12% तो 12 का square plus 0.5 का square into 16 का square plus 2 times of 0.5 0.5 12 16 और R कितना था 0.16 चीक है चलो इसको solve करो कितना रहे 0.5 का square into 144 that is 36 plus 0.5 का square into 16 into 16 that is 64 plus 2 into 0.5 into 0.5 into 12 into 0.16 that is 15.36 ठीक है तो total कितना आ गया 115.36 which is equal to 10.74 ठीक है clear है क्या पहले वाले में क्या हो रहा था पूरा का पूरा funds अगर मैं M में डाल रहा हूं तो M का ही return मिलेगा और M का ही risk लगेगा but second case में क्या हो रहा है 50% अपन M में डाल रहे है और 50% हम N में डाल रहे है तो इसके लिए हमने weight of M ले लिया और weight of N ले लिया उसके हिसाब से हमने पहले return निकाला portfolio का और उसी case हमने क्या किया risk निकाल लिया ठीक है चला इतना part note down करो उसके बाद हम next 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 इसका third part लेते है ठीक है third वाला देखते है third वाले में क्या बोला है 75% in M and 25% in N third 75% in M and 25% in N ठीक है चलो return calculate करते है एक मिनट देना हाँ चला 75% in M तो सबसे पहले return निकाल देते है weight of M into return of M plus weight of N into return of N weight of M कितना लोगे 0.75 और return कितना लोगे 20 plus weight of N कितना है 0.25 into 25% तो कितना आ रहे 0.75 multiply by 20 that is 15 that is 15 plus 0.25 multiply by 25 that is 6.25 कितना आ गया हमारा 21.25 ठीक है ऐसे risk calculate कर ले थे risk कितना आएगा same formula weight of A square risk of A square plus weight of B square risk of B square plus 2 times of weight of A weight of B risk of A risk of B into by R चलो values put करते है तो weight of A कितना था 0.75 का square into 12 का square plus 0.25 का square into by 16 का square plus 2 times of 0.75 0.25 12 12 16 and 0.16 ठीक है चलो बताओ calculator से क्या क्या आएगा 0.75 into 0.75 into 144 that is 81 plus 0.25 multiply by 0.25 multiply by 116 into multiply by 16 that will give us 16 plus 2 into 0.75 into 0.25 into 0.25 into 16 into 0.16 that will give us 11.52 ठीक है तो रिसके कितना आ रहे 81 plus 16 plus 11.52 that is under root of 108.52 which will give us 10.42% ठीक है next 4th फॉर्थ वाला क्या था 25% 25% 25% in M and 75% in N ठीक है 25% in M and 75% in N प्रेगे प्रेट रेटा रिटन निकाल देते पोर्टफोलियो का तो रिटन कितना आएगा weight of M into return of M plus weight of N into return of N 0.25 multiplied by 20 plus 0.75 multiplied by 25 0.25 multiplied by 20 which will give us 5 plus 0.75 multiplied by 25 which will give us 18.75 ठीक है तो कितना आते है 23.75 छीक है एंद risk निकल लेंगे तो risk का same formula weight of A square return of A square plus weight of B square into return of B square plus 2 times of weight of A weight of B risk of A risk of B into R ठीक है चलो values put करो तो 0.25 का square into 12 का square plus 0.75 का square into 16 का square plus 2 multiplied by 0.75 0.25 into 12 into 16 into 0.16 ठीक है तो पहले का क्या आएगा 0.25 multiplied by 0.25 multiplied by 144 which will give us 9 plus 0.75 multiplied by 0.75 into 16 into 16 which will give us 144 and last आएगा same रहेगा 11.52 तो कितना आ रहा है 144 plus 9 plus 11.52 which will give us under root 164.52 which is 12.83 percent clear and last वाला क्या था last वाला था 100 percent in N अगर मैं N में पूरा 100 percent put कर रहा हूं तो इसका मतलब क्या है मिरा को return कितना मिलेगा N का ही मिलेगा that is 25 percent और risk भी कितका है होगा N का ही होगा that is 16 percent ठीक है clear है चलो ये तीन पार्ट नोट कर लो अभी के लिए ठीक है फटा फट नोट करो इसके बाद हम next पार्ट करते हैं इसका ठीक है अब हमने पांचों सिनारियो के क्या निकाल लिए return और risk निकाल लिए है तो एक बर question पर जाते है question में आखिरकार पूछा क्या है हाँ तो सबसे पहले तो हमको क्या पूछा था expected return निकाल लिए हमको सारे scenarios के हाँ वो निकाल लिया हमने risk factor associated with this portfolio risk भी निकाल लिया हमने अब पूछाए which portfolio is the best from the point of view of risk risk के point of view से सबसे अच्छा portfolio कौन सा होगा सबसे ज्यादा जिसका risk होगा या जिसका सबसे कम risk होगा obviously जिसका सबसे कम risk होगा तो काम करते हैं यहाँ पे आते हैं देखते हैं हम देखो पहले वाले में risk कितना है 12% दूसरे वाले में कितना है 10.74 तीसरे वाले में कितना है 10.42 चौथे वाले में 12.83 और 5 वाले में 16% सबसे कम किस में लग रहा है थर्ड वाले में तो क्या लिखोगे best portfolio on the basis of risk is third that is 75% in M and 25% in N clear है and next question क्या था उसी में छोटा सा next question क्या था which portfolio is best from the point of view of return return के point of view से सबसे अच्छा portfolio कौन सा होगा जो सबसे जाधा return देगा ठीक है तो सबसे जाधा return कौन से stock ने दिया है वो देख लेते अगर फर्स्ट वाले का देखोगे 20% second वाले का देखोगे 22.5% third वाले का देखोगे 21.25% fourth वाले का देखोगे 23.75% and last वाले का देखोगे 25% तो क्या लिखोगे यहां पर best एक मिनुट best portfolio on the basis of return is fifth that is 100% in n चीक है तो यह सारे हमारे question के answers हो गए ठीक है समझ में आया है ना देखो अभी return and risk के calculations एकदम से में आ रहे है ठीक है return के लिए क्या करना पड़ रहे है हमको जो भी stocks में हम लोग invest कर रहे है उनका weights देख रहे है उनके return से multiply करना है और सबको plus कर देना तो अपने को return मिल जाएगा risk के लिए क्या कर रहे है हम लोग under root of weight of a into risk of a दोनों का square into by weight of b का square into risk of b का square plus two times of weight of a weight of b risk of a risk of b into r ठीक है तो यह हमारे formula को use करके हमने क्या सीख लिया निकालना risk of a portfolio ठीक है चलो एक last question पर जाते हैं आज के that is यह हमारा question number कौन सा था 9th चलो question number 10 करते हैं आज का एक last question ठीक है यह भी question बहुत easy है ठीक है जैसे अब हम लोग questions repetitive solve कर रहे है ना semi type में देखो एन investor hold two equity shares a and b in equal proportion equal proportion मतलब क्या हो गया weight of a क्या हो गया 0.5 और weight of b क्या हो गया हमारा 0.50 clear है चलो with the following risk and return risk and return देके राखा है return देके राखा है a ka 628% risk देके राखा है 30% b ka return देके राखा है 24% और risk देके राखा है 26% क्या बोले the return of these securities have a positive correlation दोनों का correlation क्या है 0.7 you are required to calculate the portfolio return and risk further suppose that the investor want to reduce the portfolio risk to 17% how much correlation coefficient to bring the portfolio risk at a desired level ठीक है तो सबसे पहला question के आप पूछा है portfolio का return or risk calculate करना ठीक है चलो पहले वो calculate कर लेते हैं सबसे पहले key data लिख लेते हैं क्या क्या दिया हुआ है ठीक है तो मेरे को अभी जितना याद है हमारा r था r था 0.7 ठीक है उसके अलावा देख लेते हैं तो return था A का 28 और risk था 30 return of A 28% और risk था A का 30% ठीक है next next return है B का 24 और risk है 26 return है B का 24% और risk है 26% और weight कितना था weight A का 50% तो 0.5 और B का weight कितना था 0.5 अब क्या बोला है हमको पहले return और risk निकाल लाएं तो return यह तो easy part है यह कर रहे हैं तो return of the portfolio is equal to weight of A return of A plus weight of B into return of B ठीक है तो weight of A कितना है 0.5 multiply by return कितना है 28 plus weight of B 0.5 into by 24 which will give us 14 plus 12 that is 26% ठीक है return आ गया चलो ऐसे ही risk calculate कर लेदे हैं risk of A square plus weight of B square risk of B square plus 2 times of weight of A weight of B risk of A risk of B into R ठीक है चलो values put करते हैं तो weights तो 0.5 का square risk किता था 30 का square plus 0.5 का square into 26 का square plus 2 times of weight तो weight किता था 0.5 0.5 into by 30 into by 26 into by 0.7 ठीक है तो कितना आ रहे तो 0.5 into 0.5 into 900 that is under root of 225 plus 0.5 into 0.5 into 26 into 26 that is 169 plus 2 into 0.5 into 0.25 into 30 into 26 into 0.7 that is 273 तो total कितना आ रहे तो 225 plus 169 plus 273 that will give us under root 667 which is under root 25 sorry under root नहीं which is 25.83 ठीक है क्या आ गया हमारा return आ गया और risk आ गया अब question में आगे क्या पूछा था वो देख लेते हैं तो देखो question में आगे क्या पूछा था further suppose that the investor want to reduce the portfolio risk to 17 अभी कितना आया था portfolio का risk 25% के कुछ और round आया था 25.83 अब बोल रहे है कि यह risk में को 17% तक करना है तो how much should be the correlation coefficient correlation coefficient मतलब क्या पूछ रहे हमको R की value पूछ रहे है ठीक है कि R की value क्या होगी जब मेरा portfolio का risk 17% पर आ जाएगा तो हम लोग क्या करेंगे same risk का ही formula यूज करेंगे चीक है चलो risk का ही formula यूज करेंगे तो calculating calculating are when risk of portfolio is 17% तो risk of portfolio is equal to under root of weight of a square risk of a square plus weight of b square risk of b square plus 2 times of weight of a weight of b risk of a risk of b into R तो यह किता बोला 17 is equal to under root of 0.5 का square into 30 का square plus 0.5 का square into 26 का square plus 2 times of 0.5 0.5 30 26 and R अब देखो अब root हटाना है तो root हटाने के लिए हम लोग क्या करते है squaring both sides तो लिख देते है squaring both sides ठीक है तो कितना आएगा पहले तो 17 का square that is 289 है 289 है 289 is equal to 0.5 का square into 30 का square plus 0.5 का square into 26 का square plus 2 into 0.5 0.5 30 20 26 and R फिक है चलो solve करते हैं तो कितना R है 289 is equal to 0.25 multiply by 900 that is 225 plus 0.5 का square into 26 into 26 that is 169 plus 2 into 0.25 into 30 into 26 that is 390 R ठीक है अब इन दोनों को plus करके हम इस हैड minus के लिए भेजेंगे तो क्या आएगा 289 minus 394 is equal to 390 R ठीक है? 289 minus 394 that is minus 105 390 R ठीक है? ठीक है? तो R की value क्या आ रही है? minus 105 upon 390 तो R की value आएगी minus minus 0.27 minus 0.27 अगर मेरा R minus 0.27 होगा तब जाके मैं risk 17% का achieve कर पाऊंगा clear है? ठीक है? एक काम करो इतना part note down कर लो ठीक है पहले उपर का part note down कर लो फिर मैं नीचे का part दिखा देता हूं जाए कर देता हूं एक कर दो फिर जाए कर देता हूं कर दो कर दो इतना कर दो बट जो भी questions कर रहे हैं घर पर जाके एक बार वापिस से खुद से ट्राइ करो क्योंकि क्या होता है हम लोग यहां पर questions साथ में तो कर लेते हैं बट कैसा है यह जो formulas हैं यह काफी बड़े-बड़े formulas हैं तो याद करने में time लगेगा तो याद कैसे होंगे जो मैं additional questions दूँग वो additional questions side by side खुद से solve करो तो क्या होगा तुम्हारा confidence अच्छा खासा बढ़ेगा और एक बार तुम्हारा calculation speed बढ़ा तो calculator से तुम काफी अच्छा करोगे ठीक है तो करते रहो अच्छे से and जल्दी CMA final clear करना है है ठीक है चाला बाई-बाई-बाई-गाइस